नमस्कार मैं सुशिला राय डिमरी रोज की रसोई में आपका स्वागत है दोस्तो किचन में जब हम चावल दाल आटा ज्यादा स्टोर कर लेते हैं या बरसाथ के मौसम में इसमें गुन लग जाते हैं ऐसे में समझ में नहीं आता कि इन्हें कैसे साफ करें कुछ लोग तो बेकार समझ कर फेक देते हैं क्योंकि जब ये ज़्यादा मात्रा में लग जाते हैं तो इनको साफ करना बहुत मुश्किल हो जाता है इनको फेकने का मन भी नहीं करता और खाया भी नहीं जाता ऐसे में सबसे पहले अनाज को स्टोर करने का तरीका सही होना चाहिए अनाज को कीड़े लगने से बचाने के लिए अनाज में हींग का एक टुकड़ा रख देना चाहिए हिंग की तेज महक अनाज में मौझूद कीड़े और गुन को धूर बगाने में मदद करती है आप इसे अपने कंटेनर में भी रख सकती है इसे कोई नुकसान नहीं होता टैंक्स वर वाचिंग रोच्खी रसुई